कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय अवार्डों से सम्मानित डॉक्टर सुनील दुबे और वैद्य सुभाष दुबे के द्वारा सभी तरह के यौन रोग एवं चर्म रोगों का सफल इलाज। दुबे क्लिनिक, लंगर टोली चौराहा, पटना।
संगीत एक ऐसी कला है जो ब्रह्मांड को आत्मा देता है, मन को पंख देता है, कल्पना और जीवन को हर चीज़ के लिए उड़ान देता है। नमस्कार, मैं शांभवी आप सभी का sur taal के इस एपिसोड में स्वागत करती हूँ। आज हमारे बीच एक ऐसे कलाकार मौजूद हैं जो संगीत के लिए जीते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ श्री कमल घोष जी की। कमल जी बिहार के एक बेहतरीन तबला वादक हैं। कमल जी संगीत से करीबन 20 सालों से जुड़े हुए हैं। आज हम इनसे बात करेंगे और इनकी जीवन के बारे में जानेंगे। गुरुजी, आपका स्वागत है। गुरुजी, सबसे पहले तो आप अपने जीवन के बारे में बताइए, किन से सीखा, कहाँ से सोचा कि संगीत करेंगे, तबला बजाएंगे, कहाँ से सोचा?
ये सबसे पहले आपके साथ पूरे पेटीएन और सिटी पोस्ट यूनिट को हमारा नमस्कार। हमें यहाँ बुलाने के लिए काफ़ी धन्यवाद। हमने जब हमारा उम्र पाँच साल था उसी समय से हमको तबला पर एक इंटरेस्ट आया और हमारे फुफेरा भैया जो पटना रेडियो स्टेशन में थे, आनंद कुमार मित्रा जी, उन्हीं वो जब बजाते थे बस उनका फिंगर देख के हमने अपने हाथ पर उठाया था। हमारा कोई बेस अवा कखो से हमारा ये तालीम नहीं हुआ था। और 11 साल की उम्र में हमने सबसे पहला स्टेज शो किया था गाने के साथ। रेलवे का एक प्रोग्राम था, हम अभी भी फ़िलहाल रेलवे में हैं, वर्किंग हैं। और ये गाने, गाना बजाना, ये तबला का शौक़ बचपन से ही है और अभी भी उसको हम बरकरार रखे हुए हैं।
बहुत अच्छा लगा जान के। गुरुजी, जैसे कि हर किसी का कोई प्रेरणा होता है, तो आपकी प्रेरणा कौन है? कहाँ, किनको देखा और सोचा कि तबला बजाएंगे?
वही बोल रहे तो हमारा फुफेरा भैया आनंद कुमार मित्रा जी, वो अभी इस दुनिया में हमारे साथ नहीं हैं, लेकिन वो भी रेलवे में थे। वो पहले तबला बजाते थे, फिर तबला छोड़ के वो गाने में आए और जब से वो गाने में आए तो उनके साथ संगत हम ही तबला में करते रहे।
अच्छा गुरुजी, एक बात बताइए कि यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको बहुत सारे मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, तो पड़ा होगा, तो उन सारे जर्नी के बारे में बताइए कि क्या-क्या हुआ, कैसे यहाँ तक पहुँचे, किन मुश्किलों का सामना करना पड़ा?
सामना तो खैर करना पड़ा। हम लोग जॉइंट फैमिली से थे, हम लोग चार भाई दो बहन थे, फादर का एक ही इनकम था, तो तकलीफ़ तो हुआ ही है, लेकिन उसमें भी हम लोग आपस में ये करके इस, इस इसको दौड़ को लगाया। हमारे सिस्टर एक थी, वो भी आज हमारे बीच नहीं है, वो बहुत अच्छा गाती थी, बॉल्डविन स्कूल के टीचर भी थी, म्यूज़िक टीचर भी थी।
तो हमारा घर परिवार पूरा इस संगीत का ही ये से चल रहा है और चल रहा है, अभी भी चल रहा है और इसको हम बरकरार रखेंगे। अब दो तीन साल हमारा रेलवे का नौकरी भी बाकी है, रिटायरमेंट के बाद इसी को हमारा माने मेन पेशा बनाएंगे।
अच्छा गुरुजी, एक बात बताइए, जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे जैसे अ, म, अ, ये पीढ़ी ब- आती जा रही है, उनका शास्त्र संगीत से जो नज़र है वो हटता जा रहा है, तो ऐसा क्यों है?
हटता जा रहा है, हटता जा रहा है।
मतलब अ, लोग शास्त्रीय संगीत को छोड़ के पश्चिमी संगीत को, बॉलीवुड सॉन्ग्स पे ज़्यादा ध्यान देते हैं आजकल का जनरेशन, तो ऐसा क्यों है?
नहीं, ऐसा बात है कि अभी भी हमारा जो भी प्रोग्राम होता है, पिछले पिछले ही इस महीने में हम लोग दो प्रोग्राम किए, एक पटना क्लब में किए, एक होटल मौर्या के होटल चाणक्य के बगल में वो आम्रपाली बैंक्वेट में किया। तो उसमें मेरा सिलेक्शन रहा कि दोनों सिंगर, दो ही सिंगर थे, दोनों को एकदम पूरा पुराना पुराना जो फिल्मी गाना था उसी पर हमने पूरा प्रोग्राम किया। नया गाना में एक भी उसमें इंक्लूड नहीं किए हैं, क्योंकि अभी भी पुराने गाने का शौकीन ऑडियंस मिलते हैं और उन लोगों का डिमांड भी वही पुराना गाना ही रहता है। हम लोग को ये मैंने नया जो ये गाने का ये चल रहा है उसमें हम एकदम इच्छुक नहीं है। अब स्टेज में अगर कोई गा दे तो उसके साथ तो बजाना ही पड़ेगा, आप बिना बजाए कैसे कीजिएगा। लेकिन हमारा ये मोटो रहता है पुराने गाने को ही लेकर प्रोग्राम करने का।
अच्छा गुरुजी, अभी मैं कुछ दिन पहले ही अ, अखबार पढ़ी थी, उसमें निकला था कि अगर बच्चों को अच्छा करना है पढ़ाई में तो उनको संगीत के किसी ना किसी माध्यम से जुड़े रहना रहना चाहिए। पर आजकल के बच्चे जो हैं वो शास्त्रीय संगीत को समझना नहीं चाहते।
नहीं,
कहीं से भी शुरुआत होगा बेसिक तो शास्त्रीय संगीत ही है, तो उनको अ, जोड़ने के लिए या वो शास्त्रीय संगीत सीखे, इसके लिए क्या करना चाहिए?
वो तो ज़रूरी है, वो तो जरी अभी बहुत सारा स्कूल है पटना में, शास्त्रीय संगीत सिखाने का बहुत सारा स्कूल है। डांस के क्षेत्र में आप यामिनी शर्मा जी को देख लीजिए, उनके इंस्टीट्यूशन में डांस का बहुत अच्छा ये है। गाने के ये सिलसिले में पटना में बहुत सारे ऐसे माने जानकार टीचर्स हैं जो आपके सिखाते हैं, जैसे पटना में शिवाशीष मुखर्जी जी हैं, पन्नादा तबला के लिए पन्नादा हैं, जति प्रकाश चक्रवर्ती जो यारपुर कालीबाड़ी में के नज़दीक रहते हैं। तो उन लोग से ये किया जाता है। उनका बेटा भी है, पन्नादा का बेटा भी है, अभी क्लासिकल सिखा रहा है, ऐसा कोई ये नहीं। बच्चे लोग को सीखना तो चाहिए, क्लासिकल बेस है। क्लासिकल बेस हो जाने के बाद वो किसी भी ये में आप बजाइए, देखिए आप ये करेंगे, लेकिन क्लासिकल का थोड़ा सा नॉलेज तो रहना ज़रूरी है।
अच्छा गुरुजी, अब आप बढ़ते हैं आपके वाद्य की ओर, आपकी कला की ओर। सबसे पहले तो आप अ, दर्शकों को तबला के बारे में बताइए। जो लोग नहीं जानते हैं तो उनके लिए ये नया चीज़ है, तो उनको पहले बताइए कि ये है क्या, इस वाद्य में क्या क्या है, इसके बारे में बताइए।
ये तबला का है, ये दो पार्ट में है। ये कभी इसका नाम है डुग्गी, इसका नाम है तबला। ये लकड़ी का ही बना हुआ रहता है। और डुग्गी की बात है, कभी मिट्टी का रहेगा, मिट्टी के बाद वो पीतल पीतल का रहेगा जिसमें स्टील का निकलिंग किया हुआ रहेगा। और स्टील का निकलिंग जो पीतल वाले है उससे ज़्यादा अच्छा मीठा बोलता है मिट्टी वाला, लेकिन उसको कैरी करना हम लोग के लिए संभव नहीं है। प्रोग्राम में ले जाते हैं, कहीं चोट वोट लग गया तो फिर टूट गया, इसलिए वो पीतल का हो गया है और उसमें स्टील का निकलिंग किया हुआ है। ये तबला सात स्वर बोलता है तबला में, और डुगी बेस का काम करता है, ठीक है। ये तबला में भी ये है, इसका ये जो पीछे बीच में जो गोल वाला भाग है इसका नाम है स्याही। इस बीच का जो ये है इसका नाम है मैदान, और ये ऊपर में जो लेयर चढ़ा हुआ है उसका नाम है चांटी। डुग्गी में भी वही चीज़ है, ये गाब है, ये मैदान है, ये चांटी है, और ये सब समय चमड़े का ही बद्धी बना रहता है। इसमें चमड़ा भी रहता है, डोरी भी रहता है।
अच्छा गुरुजी, अ, अगर आपकी इजाज़त हो तो आप प्लीज़ इस पे कुछ बजा के हमें दिखाइए, कोई भी।
जरूर बजाएंगे।
ये
तो हमने क्लासिकल का कुछ बजाएंगे नहीं, हम चूँकि कमर्शियल तबला वादक हैं तो हम किसी एक ताल पर अपना कुछ।
बहुत अच्छा बजाया आपने गुरुजी, बहुत अच्छा लगा सुनने में। अ, मेरी खुद की दिलचस्पी है जानने में कि आप कौन सा ताल बजा रहे हैं अभी।
ये कहरवा बजाया हमने।
अच्छा, आपसे दरख्वास्त है कि एक और ताल आप, अ, आपके हाथों से सुनना चाहेंगे हम।
एक हम तीन ताल का ये लेते हैं, उसमें फिर कहरवा का हम ये करते हैं।
बहुत अच्छा लग रहा है सुनने में, मुझे ऐसा दिल खुश हो जाता है इसको एकदम सुन के। अच्छा गुरुजी, मेरा आपसे एक सवाल है कि अ, जैसे बहुत सारे बच्चे हैं जो क्लासिकल म्यूज़िक परस्यू करते हैं, जानते हैं, तबला बजाते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में, और दिल्ली यूनिवर्सिटी में क्यों पटना में भी अ, लोग सीखते हैं, बट उनको अगर सक्सेस जल्दी नहीं मिले तो बहुत हश हताश हो जाते हैं, ऐसे उदास से हो जाते हैं। तो उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि इस मुकाम पर पहुंचने के लिए तो मुझे लगता है बहुत मेहनत की जाए।
काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा। ऐसे बात है कि अभी तो उन लोग का पढ़ाई भी तो ऐसा हो गया, उन लोग का पीछे का जो बैग है एजुकेशन का वो बहुत भारी हो गया है।
हम लोग के टाइम में उतना नहीं था, लेकिन उसी से उन लोग को इतना मैं थक जाता है कि इधर उन लोग का ध्यान ही नहीं है। लेकिन फिर भी इस पर अगर थोड़ा सा भी लगाव है तो इसके पीछे रहना चाहिए।
चलिए गुरुजी, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करते करते। जाते जाते आप सिटी पोस्ट के दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे इस कार्यक्रम के माध्यम से?
ये कार्यक्रम बहुत अच्छा है। इसके, इसमें जो भी संगीत का जो भी प्रोग्राम हो उसको गौर से देखें, इसमें एंट्री लेने का कोशिश करें। आप लोगों के माध्यम से अगर उन लोगों का भी इंटरव्यू वगैरह हो तो आप उसको ये कीजिए और उनको प्रमोट कीजिए। आपके अपने प्रोग्राम में सबको थोड़ा थोड़ा चांस देना चाहिए। हम हम भी चाहेंगे कि हमको भी आप अपने प्रोग्राम में कभी किसी भी कल्चरल प्रोग्राम में आप हमको पार्टिसिपेट कराएं, हम स्वेच्छा से इसमें करेंगे।
अभी हमने कमल जी से बातें की, उनसे बहुत कुछ सीखा, तबला के बारे में बहुत कुछ सीखा, संगीत के बारे में सीखा। हम आपको अगली बार एक नए कलाकार से रूबरू करवाएंगे। तब तक के लिए मैं इजाज़त लेती हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका प्यार, सहयोग और समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं साउथ केयर मोबाइल ऐप के द्वारा? अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स हैं nine four seven two nine eight double one double one, nine four seven two nine eight double two double two. South Care app, solution at your finger tips.